बात करेंगे bitcoin की, crypto market की, क्या हाल चल रहे हैं, क्या सिचुएशन है और क्या अपडेट्स आ रहे हैं, वो भी अपडेट कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप bitcoin को देखेंगे तो bitcoin के प्राइस में एक डंप, और डंप काफ़ी अच्छा खासा डंप, क्योंकि कल इमीडिएट पंप के बाद डंप आया था I think परसों, जब bitcoin ने फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर के लेवल भी हिट कर लिए थे ऑलमोस्ट। वहाँ से गेम स्टार्ट हुआ Longs की पोजीशंस को लिक्विडेट करने का। अच्छी खासी लिक्विडेट की हैं और पूरा एक तरह से Longs वालों का सफाया कर दिया bitcoin ने दो दिन में। यहाँ पे जो ट्रेड लग रहे थे पचास हज़ार को देखते हुए, ठीक है, उनको अच्छी अच्छी खासी लिक्विडेशंस की है bitcoin ने। और 48 से हम सीधा गिर गए थे 45, 46,000 डॉलर पे। कल का दिन यहाँ टहले और फिर रात को अगर आप देखेंगे ये लेवल नीचे गिरे हैं और कहाँ तक आए हैं इकतालीस हज़ार पाँच सौ से, यानी 45, 46 से भी हम इकतालीस हज़ार तक आ गए। पहले 50 से 45, 45 से इकतालीस, यानी नौ हज़ार डॉलर का एक ऑलमोस्ट यहाँ पे आठ नौ हज़ार डॉलर का डंप। और जब इतना डंप आ जाए तो फिर Longs की पोजीशन अच्छी लिक्विडेट होती हैं। तो बस एक तरह से आप यूँ समझ लीजिए लिक्विडेशन गेम है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि पचास हज़ार के एक्सपेक्टेशन लग रहे थे, सीपीआई नंबर भी बढ़ के आया था और गेम होते हैं, कभी-कभी बड़े गेम होते हैं, तो यहाँ पे गेम कर दिया bitcoin ने फाइनली, ठीक है। तो ये करंट लेवल है bitcoin के। तो जहाँ मार्केट में इतना डंप आया तो और लिक्विडेशंस तो होंगे। और अगर हम पूरा पिछले 24 घंटे या 12 घंटे का भी देखें, 12 घंटे में 120 मिलियन डॉलर लॉन्ग वालों के लिक्विडेट हुए हैं, 25 मिलियन डॉलर शॉर्ट वालों के हैं। ये पिछले एक घंटे का हाल है, ठीक है। अगर मैं 12 घंटे का देखूं यहाँ पे चार्ट, तो सबसे ज़्यादा इक्यावन four fifty one million dollar bitcoin ने लिक्विडेट किए, इथीरियम ने भी लॉन्ग वाले लिक्विडेट किए इकतीस मिलियन डॉलर। पूरा चार्ट यहाँ पे Longs की पोजीशन से भरा पड़ा है। एक लाख ट्रेडर्स को लिक्विडेट किया है पिछले 24 घंटे में, ठीक है। और सबसे बड़ा Liquidation 340, अगर हम देखें यहाँ पे टोटल Liquidation 342 मिलियन डॉलर के हैं, 267 मिलियन डॉलर लॉन्ग वालों के हैं और 74 मिलियन डॉलर हैं शॉर्ट वालों के। बड़ा Liquidation हुआ था एक 4 मिलियन डॉलर का। तो सिर्फ और सिर्फ और कुछ नहीं है, बस ये ग्रीन दिखने के लिए, दिखाने के लिए bitcoin ने, ठीक है, क्योंकि 51 मिलियन डॉलर अगर लिक्विडेट हो रहे हैं तो bitcoin ज़रूर करेगा, क्यों नहीं करेगा। गेम लिक्विडेशंस के सबसे ज़्यादा होते हैं मार्केट के अंदर। अब बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये भी है कि bitcoin गिरा क्यों है, bitcoin क्यों गिरा है। देखो, सबसे पहली चीज़ bitcoin ईटीएफ अप्रूवल मिला तो बस एक तरह से फंसाने वाला पंप। हमने पहले ही कहा था कि डंप के चांसेस हैं और डंप देखने को मिल गया, क्योंकि जब इतनी अच्छी और बड़ी गुड न्यूज़ हो तो मार्केट के अंदर बस थोड़ा सा सेंटीमेंट अच्छा करने के लिए, थोड़ा सा कि हाँ पचास हज़ार पे bitcoin जा रहा है, पचास हज़ार को तोड़ेगा, पचपन पे, बावन पे, है ना, मतलब सब एक्साइटेड हो गए, सब बुलिश हो गए उस माहौल को देख के। बस वहीं पे जो Longs के ट्रेड लगे, यहाँ पे जो Longs के ट्रेड लगे उनको लिक्विडेट कर दिया। एक तरह से बस फंसाना था, Longs के ट्रेड लगवाने थे और डंप तो आना ही था, क्योंकि कहीं ना कहीं उल्टा गेम होता है मार्केट के अंदर। और रीज़न है bitcoin स्पॉट ईटीएफ अप्रूवल, जो Longs के पोजीशन थे उनको लिक्विडेट करना ज़रूरी था, इसलिए डंप आया और कुछ भी रीज़न नहीं है, ठीक है। सिर्फ एक गेम है जो bitcoin ने किया है Longs लिक्विडेट करने के लिए, क्योंकि बीटीएफ अप्रूवल के बाद Longs के पोजीशन लग रहे थे, जब bitcoin पंप हो रहा था तो Longs के पोजीशन लगते जा रहे थे, ठीक है। तो ये है रीज़न bitcoin का गिरने का। नेक्स्ट अपडेट है Hedera allocate 5 billion H bar for ecosystem development. तो 5 बिलियन एलोकेट किए हैं Hedera H bar. Hedera Hashgraph allocate 5 billion H bar for its ecosystem growth, uh, demonstrating commitment to decentralized governance and innovation. तो इन सब के लिए 5 बिलियन एच बार यहाँ पे एलोकेट किए गए हैं। तो सबसे बड़ी न्यूज़ भी मार्केट के अंदर चल रही है, ठीक है, और ये न्यूज़ है जो एक्सचेंजेस, 9 एक्सचेंजेस को लेके कहा गया था कि यूआरएल ब्लॉक करने के लिए, और फाइनली उनके यूआरएल ब्लॉक कर दिए गए हैं। India block access to website of several offshore crypto exchanges including Binance, KuCoin, OKX, Gate.io and many others on 12 January. तो अब अगर आप इनकी यूआरएल चेक करेंगे तो आ, आपको वेबसाइट ओपन नहीं मिलेगी, ठीक है। मतलब वेबसाइट के यूआरएल, वेब वर्जन है ना। अभी एप्लीकेशंस ऐप्स काम कर रहे हैं। अब इंडिया में क्या है कि एक तो एप्पल स्टोर ने एप्लीकेशंस रिमूव कर दिए और दूसरी तरफ वेबसाइट भी यहाँ पे ब्लॉक हो गई है। तो क्या आपका फंड सेफ है या नहीं है? सबसे पहली चीज़ हमने पहले कहा था आप Bybit को यूज़ कर सकते हो, ठीक है, या और अदर एक्सचेंज को जिसका इसमें नाम नहीं है। लेकिन Binance यहाँ पे कुछ कह रहा है, क्या कह रहा है? Binance के ईमेल्स भी जा रहे हैं इंडियन यूजर्स को। Confirming the situation, Binance sent an email to its customer in India. क्या कहा जा रहा है कि clarifying that it only impact user attempting to access the Indian iOS App Store. Apple Store को अगर एक्सेस करते हैं, एप्पल स्टोर में ऐप नहीं मिलेगा और Binance वेबसाइट ये ओपन नहीं होगा। बस ये दो रीज़न बताए गए हैं। और तीसरा, existing user with the Binance app are reportedly unaffected by the restriction. मतलब Binance ऐप प्रॉपर वर्क कर रही है इस टाइम पे, जो गूगल प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है। मतलब एंड्रॉयड गूगल, एक Binance ऐप ही ऐसा है जो इस टाइम पे वर्क कर रहा है, लेकिन वो भी कब ब्लॉक हो जाए कुछ कह नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि जब वेबसाइट ब्लॉक कर दी, एप्पल स्टोर ने भी हटा दिया, तो अगर ये भी कल को ब्लॉक हो गया तो इससे अच्छा आप अपने फंड्स को अगर और सेव करना चाहते हो, क्योंकि प्रायोरिटी यही होना चाहिए, किसी सेफ एक्सचेंज के ऊपर या डेक्स के ऊपर आप जो है अपने फंड्स को ट्रांसफ़र कर सकते हो, ठीक है। नीचे Bybit का लिंक मिलेगा, आप Bybit ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक बड़ा इवेंट मई 2024 में होने वाला है। अप्रैल में bitcoin की halving, bitcoin स्पॉट ईटीएफ को अप्रूवल मिल चुका है, इथीरियम ईटीएफ को भी अप्रूवल मिल सकता है, इथीरियम ईटीएफ भी हमको जल्दी देखेंगे। उसके बाद bitcoin की हाल्विंग और उसके बाद बहुत सारे इवेंट्स टाइम टाइम पे होते रहते हैं। तो एक इवेंट आप Crypto Expo का भी जोड़ लीजिए। Crypto Expo हर साल होता है, साल में दो बार होता है। अब इसका क्या इम्पेक्ट रहेगा, ठीक है, क्योंकि जब मार्केट एक अच्छी सिचुएशन में, एक अच्छी सिचुएशन वाला साल हो, उस टाइम पे इवेंट हो तो अच्छे रिजल्ट भी दिखते हैं, ठीक है। तो 20 से 21 मई चलेगा crypto expo Dubai, world trade centre Dubai. तो 20 से 21 मई फिर से दुबई में जो है Crypto Expo होने वाला है। और लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे एक नई लिस्टिंग एवरडॉम की होती है बिटगेट के ऊपर। Everdom is delighted to announce Dom is now available on Bitget global. तो डॉम यानी एवरडॉम लाइव ऑन बिटगेट, एक नई लिस्टिंग, एक बड़ी लिस्टिंग बिटगेट पे होती हुई इस कॉइन की। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत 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 ज़रूरी होती है। किसी भी crypto में पैसा डालने से पहले आपकी रिसर्च बहुत ज़रूरी है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।